कि नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सबका फिर से एक बार मंत्र दघ्यान धारा के प्लैटफॉर्म पर इससे पहले मैंने आपके साथ टेक्नोलोजी और यंग्स्टर्स के बारे में बात की आज मैं परंट्स से बाते करना चाते हूं एक बहुत अच्छा वाकिया एक बहुत अच्छे स्वामिनन संद्र के पासे सुना था और प्रमुक्सवां महराज एक बर हुआ ऐसा कि प्रमुक्सवां महराज भरी जोम में बैठे थे और छोटा सा बच्च्रा udah ईकर बोला कि स्वामी जी आपने ये पैर में ऑप्रेशन करवाया है, वो बड़ा सा चीरा लगा हुआ है, मुझे दिखा ही है नो वो कैसा है, भरी सभागा। स्वामी महाराज में सहस्ता से वो दिखा है, बच्चे ने देखा, तो तुहल गृत्ती से और चला गया। स्वामी जी आप मैंने देखा है कि आप प्रवचन देने के बाद उसके बाद आपके मूठ के दात निकाल के साइड में रख दिते हैं। मैंने कल रात को बहुत ट्राइ किया, लेकिन ये हुआ नहीं। अब मुझे सिखाएंगे। प्रमुक स्वामी महाराज ने भरी सभा में हस्ते-हस्ते वह वच्चे से कहा के आपके यह नहीं हो सकता और आपको उसका प्रयत्न भी नहीं करना चाहिए। उसने कहा क्यों? महाराज ने कहा किया, मेरी उम्रक के होंगे तब भी ऐस सब चीज़े आप कर पाओ। तो मुबालक ने फिर से एक बार पुछा कि रिक्वेस्ट करता हूँ, स्वामी जी आपका डेंचर है वो बाहर निकाल सकते हैं, भरी सभा में, बहुत सहस्ता स्थिक, शान्ती से, प्रभुख स्वामी महाराज ने वो डेंचर बाहर देखा और टेबल पर रख दिया, फिर बोला, स्वामी जी आप मुँ खो लिए और बहुत कुटूलता से उसने वो देखा और थेंक्यू स्वामी जी करके चला गया। भरी सभा में यही लाइन में पीछे, यह बच्चे के पीछे एक बोड़े, बहुत बड़े नामी व्यक्ती थे, वो नामी व्यक्ती ने प्रमुक्स्वामी महराज को बोला कि मैं आपको शक्षत नमन करता हूँ, भरी सभा में इतना चोटा बच्चा, आपको यही ऐसे चोटे सभाल बुषता है और आप बहुत सहस्ता से उसका जवाब देते हो, प्रमुक्स्वामी महराज धसे हैं, मुस्कूर आएं, मैं पैरेंट्स से बाते करना चाहिए, कि यही संदने चोटे बच्चे के चोटे सभाल कितनी सहस्ता से हैं, भरी सभा में, आराम से जवाब देते हैं, ऐसे लाखों लोगों के जवाब प्रमुक स्वामी महाराज ने ऐसी सहस्ता से दिये हैं वही सवाल जो हो सकते हैं कि रिलेटेड हो या रिलेटेड ना भी हो जैसे तेसे हो फिर भी वो आराम से शान्ती से जवाब देते से मैं पैरेंट्स से कहना चाहता हूँ कि हमारे घर तो आपका या तो एक बच्चा होगा या तो दो बच्चा होगे वो दो बच्चों को भी हम आराम से उनकी कुदुवलता से पूछे गए हुए सवाल का जवाब ने दे पाते कि पता नाओ तोम ना अभी नहीं बोलते और उसको डाट देते हैं ध्यान रखनू हुआ ऐसा कि बहुत साल पहले की बात है कि एक बहुत बड़े वह बहुत बड़े इंडस्ट्रियालिस्ट थे, वह बहुत बढ़े इंडस्ट्रियालिस्ट थे वह 17 साल के वह बहुत बढ़े नाम यह जो पर विडियो किया, और एसा वीडियो था, बएसा बादा सामरज है था लेकिन उसके बैटे ने उनको निकाल दे, एक 2bhk का घर दे ड्राइवर दिया बहुत बड़ा सामरेज ध्यान रखी जो मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ ऐसा हुआ कि क्योंकि हम पैरेंट्स है वो पैरेंट्स बच्पन से करते क्या है बच्चे को अलग-अलग चीजे सिखाते हैं बहुत अच्छी बात उसे हम दिखाते कि यह माइकल जैक्सन है यह शारुक खान है इसको देख लो यह विराट पॉली है यह सब को हम दिखाते हैं भी बहुत अच्छी बात है लग-अलग फिल्ड में जो आगे बड़े उनको दिखा नहीं चाहिए उससे बच्चों को इंस्पिरेशन बिलता है ले यह सब चीजे सिखाते हों ध्यान रखिए बच्चे हैं वो बच्चे की जो जीवी है जो दिमाग है वो खाली होता है उस पर आप कुछ भी अंकित कर सकते हैं अगर आप विराट पॉली का नाम अंकित करेंगे तो वो होगा बहुत अच्छी बात है लेकिन साथ-साथ में आ अपने माबाप के लिए क्या क्या किया था तो वही चीज वह उसके दिमाग में आएगी और वही संसकार उसके दिमाग में आईगी एक बार हुआ ऐसा कि एक संत के पास एक पैरेंट्स आपने 13 साल के बच्चे को लेकर आए संत को बताया कि आपक्च से परसनल बात करनी है स पारेंट्स ने कहा कि महाराज मैं क्या बता हूं ये 13 साल का बच्चा मेरा सिगरेट पीता है। बाहर खड़े रेके रास्ते पे 13 साल का मेरा बच्चा सिगरेट पीए ये तो कोई संस्कार है। स्वामी जी ने कहा कि वह बात तो ठीक है लेकिन मुझे आप मेरे प्रश्ना का उत्तर दीजिए कि कि आप सिगरेट पीते हो पिदा जी ने बताया है मैं पीता हूं अच्या गोजिए यह आप घर में बच्चे के सामने कभी कभी शिग्रेट पीटे और तो ख़ी का पैकेट खाली हो गया तो आपके आप आपके बच्चे को यह फुसलिएब स्वामी जी ने बोला बात खतब हो गई आपने सब कुछ उसको दे दिया सिर्फ एक चीज बाकी थी कि वो जाके सिर्फ एक काम कम्प्लीट करें क्या सिगरेट पीने का वो उसने कर दिया मैं पैरेंट से यही बात करना चाता हूँ कि हम सब चीजे प्रोवाइड करते हैं लेकिन हम संसकार प्रोवाइड नहीं करते हैं और वो संसकार कैसे मिलेंगे वो संसकार से बुक पढ़ने से नहीं मिलेंगे आप उसको एट्मोस्ट्रियर प्रोवाइड कीजिए अलग-अलग पुरानी कहानिया उसके साथ शेयर कीजिए बच्चे के मन में वो जाएगा तो सर्शकार आएगा सत्यनादेला का नाम अगर आपने सुना होगा बहुत बड़े इंडस्ट्रियालिस्ट उनको पूशा गया कि आप इतने आगे कैसे बड़े और इतने आगे बड़े तो बड़े लेकिन इतना पावर होने का पोजिशन है फिर भी आप इतने विनम्र कैसे हैं उन्होंने जवाब दिया था कि मेरे पैरेंट्स की वज़ा से मेरे पैरेंट्स ने मुझे रूट्स दिये हैं रूट्स माने संसकार मेरे पैरेंट्स ने मुझे ऐसा कहा है कि तू इतना भी आगे जा लेकिन अपने संसकार, अपने रूट्स अपनी सब्यता को अपने साथ लेकर चलना और दूसरा सिर्फ रूट्स देकर मुझे बांद कर घर में नहीं रखा मुझे विंग्स दिया है विंग्स मुझे ने फुला आकास दिया है कि तेरे लिए फुला आकास है तू जितना मुक्त तरीके से आगे बढ़ सकता है उतना बढ़ जितना भी उचा जा लेकिन ये विंग्स के साथ-साथ अपने रूट्स अपने संसकार को साथ कर रख तो यही छोटी-छोटी बाते हम उमारे बच्चों को सिखा सकते है अगर बच्पन से ये छोटी-छोटी बाते हम उमारे बच्चों को सिखाएंगे तो वही संसकार वही रूट्स आगे बढ़ेंगे और वही संसकार बच्चों को जीवन में सफलता दिलाएंगे यही एक विचार के साथ आपका साहयक मिर्ट्र डॉक्टर भाविक स्वादिया आपसे इजाज़त लेता है अगले एपिसोड में फिर से एक बार नहीं बाते करेंगे तब तक के लिए सबका शुल हो